नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनू और आप देख रहे हैं वर्ट 360 विद मनू आप सब को पता ही है कि हम फेस्बूख यूट्यूब सभी जगह पे लाइव होते हैं और देश और दुनिया के जवलंग मुद्धो पर बात चीत करते हैं यूट्यूब पर हमारे सभी देखने वाले वर्ट360 विद मनू को जिनोंने सब्सक्राइब कर लिया प्र आफिर कब तक ये इसलाम के विस्तारवादी बूख लगातार बनी रहेएगी इस मुझे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है इंग्लेंड से human right activist आरीफ अजंकिया साब आरीफ जी आपका show में बहुत-बहुत स्वागत है नमस्कार and thank you very much भारत से हमारे साथ जुड रहे हैं राजनेतिक विशलेशक एके मिश्राजी मिश्राजी आपका हमारे show में बहुत-बहुत स्वागत है आपके सभी पैनलिस्तों को मेरा नमस्कार दर्सकों को भी नमस्कार साथ ही स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है Muslim महिला नेता और social activist खान मैं यानि की शबनम खान शबनम आपका भी show में बहुत-बहुत स्वागत है थैंक्यू दी जैहिं बंदे मातरम और साथ ही हमारे साथ मौजूद है social activist और दिल्ले परदेश कॉंग्रेस नेता रफी आता साथ रफी साथ आपका भी हमारे show में बहुत-बहुत स्वागत है आदाब जैगादी देश असलाव अलेकूम जैशियाराम चलिया अब हम अपना सब्जेक्ट शुरू करते हैं जो टाइटल हम लोगों ने डिसकस किया बताया अभी कि इस्लाम की विस्तारवादी भूख आरेफ साथ आप से ही शुरूहत करेंगे मेरा पहला सवाल है कि इस्लाम की शुरूहत कैसे हुई और इस्लाम की जो विस्तारवाद की भूख है ये कब से कैसे शुरू हुई देखें इस्लाम तो एक ब्रांच है जुडाइजम की और क्रिस्चेनिटी की ये कंटिन्यूइशन है उसमें प्रॉफिट्स आते रहते थे एक लाग चुबिस अज़र प्रॉफिट आये है अकॉडिंग टू इस्लाम और आखरी नभी थे मुहम्मद मुस्तिफा सल्लाओ अल्यूज़ वसल्म और कुरान को अगर आप देखे तो 80-90% कट पेस्ट है बाइबल से और बाइबल कट पेस्ट है तो यह कंटिनियूशन ओफ अबरामिक रिलिजन है आया कैसे तो यह 40 साल की उमर में मुहम्मद मुस्तिफा के उपर वही नाजिल होने शुरू हुई इसके बाद मक्का में 23 साल वो रहे 23 साल तक कुरान उन पे नाजिल होता रहा फिर मदीना चले गए दस साल वहां रहे फैला इनके बाद ही है इसलाम और फैला तलवार के जोर पही है फैला खोफ के जोर पही है जब नभी पाक का इंतकाल हुआ तो पूरे अरब में इंसरजेंसी पैदा हो गई कई नभी पैदा हो गई कई लोगों ने का कि बाई अब मैं नभी हूँ मैं हूँ कुछ लोग जो लोग खोफ के मारे इसलाम जिन्हों ने जोइन किया था वो इसलाम छोड़ने लगे तो खलीफा इसलाम अज़रत अबुबुकर सिद्धिक ने खालिद बिन वलिद की खयादत में कई लशकर बेजे और वो जो खोफ की फजा काइम की गई के मुर्तित के सजा मौत है और जिसने इसलाम छोड़ दिया उसको मार दिया जाएगा इसके लावा कोई बात नहीं होगी तो उस खोफ ने बाद में फिर बनूमया ने जो काम किये वो इसलाम का पहलने का सबब बना तो मैं समझता हूँ कि इसलाम असल तो खोफ था अब उसमें जो फिरके बने तो पहले सो साल के अंदर एक ही फिरका बनाता शिया खारजी और शिया बनेते खारजीयों को तो बाद में कंट्रॉल कर लिया गया लेकिन शिया फैलते गए और पहले सो साल में सिर्फ एक फिरका बनाता शिया और अकोर्डिन टू हदीस इसलाम के बहतर तेहतर फिरके होंगे और अंग्रेजों के जमाने में बहुत सारे फिरके बने जब मीडिल इस्ट में ओटमनम पैर को तोड़ा गया लारुन सरफ और अरबिया के हावाले से मैं बात करूंगा कि साओधिय अरब और नजद हजाज जो वहां पे सल्तनाते थी उनके मिला के तक्रवा बनाए गया तो साओधिय अरब के जो फाउंटिंग फादर थे गिंग अबदल अजजीज वो और उनके सुसर अबदल वहाब इन्होंने वहाबी फिरकाईजाद किया फिर वहाबी फिरके कि अंग्रेजों ने बरांचें बनाई इंडिया में इंडिया में जितने फिरके बने इतनाते करार दिया किया है तो ये सब चीज़ें अंग्रेजों के जमाने में हुई थी अंग्रेजों को ये था कि हिंदू कौम तो पीसफुल कौम है और समझोते पर बिलिव करती है तो हिंदू को कंट्रोल करना इतना मसला नहीं होगा मुसल्मानों की तलवार से डरते थे और चूंकर मुसल्मानों का इंडिया में भी काफी अर्शे तक हकूमत रही थी तो मुसल्मानों की पावर को डिवाइट करने के लिए ये फिरके बनाये गए हिंदूस्तान में जी रफी साब आपने अरीव साहब को सुना आप इस पर क्या कहेंगे इन की आरिव साब ने शुरू में तो जो कहा कि वही नाजिल हुई है प्रॉफेट के जरी इसलाम आया है आसमानी किताब है गुराण और इसलाम भी आसमानी मजभ है और इससे पहले इसलाम जो यह कहते तो ये इसमें तो कोई डौराए नहीं है कि इसलाम जो है आखरी पेगंबर हज़रत मुहँद्व अल्हाइब अखरी खात्म नभी थे हमारे खात्म अम्बाइन थे ये कि इन पे नभूवत खतम हुई है इसलाम दुनिया का आखरी मजभ है मुकंमल दीन है और कुरान मुकंमल किताब है अब ये इनूने कहा कि तलवार के जूर पे पहला ऐसा तो हमें तो नहीं लगता तलवार पे कहीं नहीं है महबत से फैला इसलाम और दर्फ से फैला हूँद्विद्व धियों को जिन्दा जिनकर दिया जाता था तो इसलाम जब आया इन कुरुटियों के खिलाफ आया तो अंधेरे में जब रोशनी की किरन होती है उजाला होता है तो उजाला अपने आप फैलता है अब अंधेरे में एक मुंपती जला दे एक चिराख जला देगे तो उजाला अपने आप फैलेगा यही इसलाम का दर्स थ कि इसलाम ने तलवार के जोर पे फैला है ना खौफ के जोर पे फैला है इसलाम जो है जो फैला है वो कुरान जो है हमारा कुरान एक रोशनी है कुरान की रोशनी के जरी इसलाम फैला है तो यह यह कह रहे हैं बाकी जो चारो खलीफा थे हमारे चारो खलीफा थे और चारो खल आपने जैसे कहा अभी कि शबन में आपके तरफ आउंगी उससे पहले रफी साहब को सिर्फ एक पॉइंट आप पूजना चाहूंगी आपने कहा कि महपत से इसलाम फैला है दुनिया बर में इसलाम के थ्रू जो आतंक की खेती हो रही है हम देख रहे हैं मैज्योर्टी ओफ दा क्यों मुसल्मान का नाम ही जुड़ा हुआ होता है तो यह महपत कहा है और दूसरी मैं आपकी बातों का जवाब देता हूँ तो आप जो दैशतगर्दी और आतंक को इसलाम से जोड़ते हैं यह बिल्कुल गलत है इसलाम मैं नहीं जोड़ रही आप इसका मतलब यह कह रहे हैं कि उसमा बिन लादेन जो लोग है इन्होंने कुरान नहीं पढ़ी को इसलाम से इसलाम बोड़तीन है तो जो लिट वाले होते हैं जो यह जो फैले मेरे इंस्युन्ह जोड़ीया चोड़ी सहब पहले वाला उसामा विनलादेन नई नेए आप यही प्रॉब्लम है आप लोगों की आप सही जवाब निदेते हैं जी आईव सहाब आप सिदा नहीं मैं बेरी बाद सुनिया आप हिंडुस्तान में जो लिंच कर रहे हैं लोगों को मार देते हैं आप पहले पहले पैदा हुआ है यह जो इंसिडेंट अब हुआ है यह अब हुआ है आप लड़ने लग जाते हैं यही तो प्रॉब्लम है आप लड़ने लग जाते हैं यही तो प्रॉब्लम है यह जा इस्लाम कंडम करता कुरान कंडम करता आप लोग आप में से पाकिस्तान तो उनको शहीद कह रहा है कैसे इस्लाम कर दिया जी आरिस साहब जी मैं बड़े अतराम के साथ हमारे भाई रफी साहब से इस्तिलाफ करूंगा कि अरभ में बेटियों को दफन कर दिया यह सब काहानिया हैं, हमारे नभी पाक sallallahu alaihi wa sallam ने पक्चीस साल की उमर में चालिस साला बेवा औरत हज़रत खतीजा से जिए की थी, हज़रत खतीजा कारोबार करती थी, तो वो अरब जो करे फेलाई जाती है बाते हैं के जहालत थी, और तों हुकूक नहीं थे वहाँ पर वो कारोबार करती थी कैसे जबके नभी पाग के इसलाम के आने के बाद किसी ओरत के कारोबार करने की जोग करने की कोई शादत नहीं मिलती इसराम ने 50% पॉपिलेशन ओरत को तो घर में बंद कर दिया ओरत को तो आदी पहले आप मेरी बात सुन ले मैंने आपकी चुप-चप सुनी सारी बात फिर आप जवाब दीजिएगा आपको हख़े आदी गवाई आदी विरासत औरत को कोई हुकूक नहीं है इसलाम में पर्दे में बंद कर दिया इसलाम से पहले पर्दा नहीं होता था अरब में अब बा नबी पाक की बीवी अमुल मौमिन हजरत आईशा की जंग होती है अमिरुल मौमिन हजरत अली के साथ दामाद रसूल की जंग होती है बीवी रसूल के साथ दस हजार सहाबा मरे मारने वाले भी सहाबा मरने वाले भी सहाबा पिर बनुमया आता है बनुमया ने नवासा लिए महम्मद बिन कासिम को इधर बेजा गया सिंद्ध फता करने के लिए क्यूंकर खांदाने रसूल यहां पर पना लेके बेटा था राजा दाहिर के पास महम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर की बेटियों को घुलाम बना के खलिफा के किदमत में तौफ़े के तोर पे ब बाब इन मुस्लिम को सेंटरेशन के बारे में बेजा उसका कतल हुआ तारिक बिन जियात को स्पेन फता करने बेजा उसका कतल हुआ इसलाम की बड़ी खुनी हिस्टरी है इसको कोई डिनाइग नहीं कर सकता सूफियों के दोर में नहीं पहला मेहमूद घजनवी मुहम्मद ब आसिम घोरी यह सब आते थे इसके पिछे सूफी आते थे तलवार के जोर पर कनवर्जन हुए तलवार के जोर पर फेलाए शबनम मैं आपकी तरफ आउंगी आरिफ साब ने जिस तरह आपकी तरफ रफी साब पहले मैं शबनम से पूछ लूँ महिलाओं की क्या स्थिती है इसलाम में कुरान में क्या लिखा है और जमीनी हकीकत में क्या है शबनम देखे कुरान शरीफ में तो सब कोई भी धरम की किताब उठाएंगी न मनुदिया तो आपको एकदम इस पश्ट और साफ शब्दों में अच्छी बाते दिखाई देंगी लिक्यों किसी में रत्ती भर भी नुकता भर भी कुछ गलत चीज नहीं लिक्की दिखाई देगी लेकिन अभी अभी आपने दो की बात से ही समझ लिया होगा आरी भाई ने कितना अच्छे से बताया और रफी भाई उस पर भी लड़ने को तयार है लड़ने की बात नहीं है वो महपत है उनकी बात लुहाँ पर ये है की हुजूर कहते हैं कि बैटी पैदा हो गई तो हमारे सरकात आजा गया खुजूर कहते हैं प्रॉफेट मोहमत की बात कर रह Palestine आम्मम्मइशल है कि आप पढ़ाई बैटी को भी बराबर पढ़ाईे बैचण को भी बराबर पढ़ाई ये मतलब जो वहमे जाना पर्दा ही करना है अगर पर्फियूम लगा लिया तो हराम हो जाएगा अगर आपने जीन्स पहन ली तो फिर तो भही आप तो महा नालाएक और महा पापी हो जाएंगी तो ये सब इनके अपने वर्चस्व की लडाई का है ये सारा और ये अभी जो बता रहें कि ने ने नहीं ये नहीं अरे जो जो सहबा थे जो बड़े हमारे हैड थे चार वहां क्या था किस चीज की लडाई की आप बताईए सब हुजूर की बात मानते चलते आगे आगे नहीं एक ने कहा मैं ये बता रहा हूं एक ने कहा मैं ये बता रहा हूं एक ने कहा मैं ये बता रहा यह तो कोई डिनाय करी नहीं सकता कि कुरान शरीफ पे आप चली नहीं रहें, मुसल्मान कौन सा कुरान शरीफ की बात पर चल रहा है, पूछ लीजिए जरा, और फिर आतंक वाद को आप कह रहें, धरम से मत जोड़ी है, क्यों नहीं जोड़ेंगे धरम से, भई क्या जितने आतंक वाद के जितने भी किस्से कहानी अपने आपने आज तक मनुदी सुने हैं, और आखों से देख रहें, लाईब, सुने वे तो छोड़ दीजे, जो हम आखों से देख रहें, क्या वो मुसल्मान नहीं कर रहें? क्या आपकी हमारी ड्यूटी मुसल्मानों की सिर्फ यह यह यहां बैटके जूटी बाते कर के कुछ चंद मुसल्मानों का अच्छा-च्छा-वावाही बटोरना? नहीं, हमारी ड्यूटी है जो गलत हुआ है, उसको सही ट्रैक पर लेकर आना, जो गलत कर रहें हैं, उनको भी सही ट्रैक पर लेकर आना, और कहीं खामी है, कोई कमी है उसको माफी मांगना और फिर जो हमारे भाई बंदू जो भी तो मुसल्मानी है नहीं जो टेररियिस्म कर रहे हैं उनको भी तो सीधी राप बह'll आने के लिए आपको काम करना पड़े गा आप तो यह कैए के पल्ला जाड लेते हैं मैं तो मुसल्मान मेरे को तो हम तो नहीं है ना हमने तो कुछ नहीं किया ना अरे हमने नहीं किया हमारी कौम का एक आदमी भी खराब होगा तो हम उसे सीधा नहीं करना चाहेंगे मतलब कौम के लिए कुछ नहीं करेंगे ये बस अपना पट्ता दिखा देंगे देखो मेरा तो ये रहा पट्ता मैं तो साफ सुतरा हूँ बाखी सब तेल लगाई है भाड में जाई है ऐसे नहीं चलेगा रफी भाई आपको इसलामिक लोगों को अच्छी राह भी दिखानी होगी चाहे इसके लिए मनुदी शायद हमारी बाते कड़वी लगती हूँ कुछ मुस्लिम भाईयों को लगती है नाराज होते हैं लेकिन जब आप हम बैठ के बताते हैं समझाते हैं तो समझते हैं सब लोग समझते हैं कि इस तरीके के लोगों ने उनका इस्तेमाल किया है समझते हैं कि इस तरीके के लोग जो जूटी बाते करते हैं चानलों में बैठ कर सिर्फ जूटी पोरी वावावा ही बटोरने के लिए करते हैं आप मानिये जो कमी है उसको सुधारने के लिए हम क्या कर सकते हैं इस पर हमें आगे बढ़ना होगा प्रॉफिट मुहम्मद ने जो हमें अच्छी बाते सिखाई हमें उसको कैसे आगे लेके चलना है या हमें आपसी भावर में फसा के रखना है कि मैं उनका मानने वाला हूं तो मैं अलग रह पकड़ लूँगा ये कट्रवादी तक इसने सिखाई है ये आरे भाई कि मैं इस बास से बिलकुँ सहमत नहीं अच्छी रहती हूं कभी भी कि इसलाम धरम यूँ इसलाम धरम कोई खराब नहीं है फिर उसको जो आगे बढ़ाता है ना माबाप बच्चे को पालते हैं दी किसी के माबाप यह नहीं कहते हैं जाए चोरी कर लीजिए बेटा जाए किसी की पिटाई कराइए बेटा जब माबाप यह नहीं सिखाते हैं तो धरन कैसे सिखा सकता है लेकिन उसको जो फॉलो करने वाले हैं वो फिर उसको कैसे लेके आगे चलते हैं, कोई एक बच्चा माबाप का नाम रोशन करता है, कोई एक बच्चा तिहार जेल में भी बंद है उनका, तो यह जिसमें जो रहा पकड़ ली, वो उधर ही चला गया, बस यह इतनी बात है, यह को नहीं समझाएगी, यह बहसी करते रहेंगे, और मुसल्मानों यह इसी भाशा में बात करेंगे, यह इसी भाशा में बात करेंगे, जैसे आरिफ कर रहे हैं, यह आपका भी तो आपना ट्रैक है, रफी साहब, आपने कौन समझ की हमें हमिला दी, तो आप उनको पॉइंट आउट मत कीजिए कि यह इसी भाशा में बात करेंगे, वो तो सह पाद चला ये पुरान में ये लिखा है मुसल्मानों की क्या ऐसी की तैसी कर आ रहे हो यहां बैटते रहे हैं बाते करके लो हुआ तर्जमा और उन्हें कतल करते रहो यहां तक के दुनिया से फितना खत्म हो जाएं और सब अगर वो बाद ना आएं और इस्लाम कबूल ना कर हैं तो सिवाए जालिमों के सब पे ज्याति करो खुदा अपनी इलहामी किताब में 30 से जाइद बार कतल करने का हुकुम देता है रफी साब यहां मौबत कहां है अब आरिफ साब ने गलत तो नहीं पढ़ा नहीं यह पढ़ सकते हैं यह कुरान में पढ़ सकते हैं यह में बता रहा हूं में अब्यान करना है आप इसा नहीं कह सकते हैं आप अपनी बात रखें वो अपनी बात रख लेंगे अब वो आपकी सुनेंगे आप बोलिए आप इंट्रेप निकर सकती नहीं आप लड़ा इक मत कीजिए प्लीज आप तो आप तो इमान वाले हैं हम तो काफिर हैं जो इशुर को मानता काफिर की डविनेशन नहीं जो इशुर को काफिर कह सकते हैं लेकिन जो इशुर में विश्वास नहीं हमें पता नहीं कितने आप मुझे यह बताएं कि जो लिंच करते हैं लिंच करते हैं आप पहले यह बताएं आप लिंच का मैं मैंने आपको बता दिया कि हमारा यह लिंचिंग और यह जिस तरह का भी गंदा गंदा काम हुआ देश्के लोग नहीं है दूसरी चीज का जवाब देखे लाइए लाइव आप शुनिये तरवार के जोड़ते निफ़ाला आप अच्छा आप मेरे बात बताएं रफी साहब जो मेरे एक बात पुरान को रोशनी मांन देंगे नहीं आप मुझे बताएं मिडल इस्ट में कौन दूसरा गया हुआ वहाँ पे चो जो है सिविल वार में सारे मुस्लिम देश पसे हुंगे हैं कौन सा दूसरा देश वहां पे गया है मुझे बिदा दिये हिंदूस्तान मा तो आपने कहा कि कुला इसलाम तरवार के जोर पहला तो मुझे बता दिया मुस्लिम वर्ड में प्यार और अमन और शांति क्यों नहीं है यही मुस्लिम को क्यों माल रहा है मुगल्स आए खुनी जंग्या बाप ने बेटे को मार दिया बैटे ने बाप को मार दिया भाई को मार दिया यह को तो आप उनको कैसे जोड रहे हो इससे उनको कैसे जोड रहे हो इससे आपके शब्सक्राइब तो आप ने का तरवार के जोर पे पहला आप प्यार महपत दिखा दिखा दिए जो राज शाही के टाइम में जो कुछ हुआ वंस परमपरा जो शुरू ही उनके जब तक खिलाफत थी तक तक खिलाफत तो इनसे जाड़ा कोई नहीं जानता मनुदी खिलाफत के स्टाट में चार खलीफा में से तीन खलीफा हापस में मार दिये गए सहाबा ने मारा उनको आप आज की बात कर रही हैं मैं उनको जिनको नभी पाक खुद सिखा के गए थे जिनों ने जिन्दगी नभी पाक के साथ गुजारी वो अपस में लड़ते मरते रहे हजरत उस्मान गनी तीसरे खलीफा तीन दिन तक इनकी लाश सड़ती रही सड़क प उनको आज सव्मान थोड़ी थे वो नाम का मुसलमान होने सब्सक्राइब हो जाएगा वो जारे हमारे जमल क्या ती हजरत आईशा की हजरत अली के साथ जंग क्या थी उसमें कौन से खार जिते एक नभी पाक की भीवी थी एक नभी पाक का दामाद था उसको आप कैसे देखेंगे पता नहीं कौन सी किताब पढ़कर आएं अरे आप अधूरी बाते क्यों बता रहे हैं बाद में वह अगर हज़त आईशा और हज़त अली के भी जंग हुई थी अनुदी प्रॉफेट मुहम्मद के चाचा ने लास्ट तक इसलाम नहीं कबूला था दस हज़ार खाबा पतल हुए थे जंग जमल में दस हज़ार आप हज़त अबु तालिम ने बेशक इसलाम कबूल नहीं किया था लेकिन उन्होंने अलग बात होती है लेकिन उन्होंने इसलाम धर्म कबूल नहीं किया था जब प्रॉफेट मुहम्मद को पाला को था लेकिन फुर्कों के धर्म को नहीं छोड़ सकता यह इनका अलपास थे मिश्रा जी आप बताईए और आपने काफी शांती से सुना अब आरिफ सहाब को भी रफी साब को भी शम्नम को भी जरह आप भी रोश्नी डालिएगा थैंक यू मैं देखिए आपके सभी जो सम्मानित पैनलिस्ट बैठे हैं यह टॉपिक बड़ा इंटेलेक्शुल है और मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिएगा और सभी पैनलिस्ट से मेरा अनलोद है कि थोड़ा मुझे सुनिएगा क्योंकि मैं इसको दीनी तोर पे नहीं दो एक चीज और मैं डिफिनिशन क्लियर कर दूँ पैरामीटर क्लियर कर दूँ मैं मानने के लिए तैयार हूँ चुकि मैंने तो पढ़ा नहीं है तो मैं मान लेता हूँ कि बाई पुरान हदीश में हर चीजे बड़ी महबत की लिखिए हैं बहुत अच्छी लिखिए वो इसलाम का perception ऐसे ही develop करेंगे कि जो उनके followers हैं जो practice करने वाले हैं वो अपने रोजमर्णा की जिंदगी में कैसा behave करते हैं तो इसी basis पर ये मेरी analysis रहेगी आप चलिए उस वक्त जब इसलाम पैदा हुआ था ये question बड़ा वाजिब है आपका जो title है बड़ा वाजिब है नदिया नहीं थी खेती नहीं होती थी रेथ ही रेथ होते थे एक सब्धिता के develop होने के वहाँ पे सबसे कम chances थे जैसे सिंदू घाटी सब्धिता नील नदी की सब्धिता अडपा की सब्धिता ये सब अगल develop हुई तो यहाँ पे आदमियों के भरण और portion के लिए प्रकृत नहीं हर चीज दी थी खेती होती थी जंगल होते थे नदी थे पानी थे हर तरीके का खाना पीना था तो यह एक बैग्यानिक का रहा था जहां पे रिसोर्स बहुत ज्यादा नेचर में दिये हैं सब्धितायों वहीं पे develop हुई यह एक इकलोता ऐसा example है कि रेथ में जहां प के थे देखें कैसे expansion हो रहा है मैं point के वल expansion पर रखोंगा कि इनका mood of expansion क्या है strategy क्या है क्यों यह develop कर गए दूसरी चीज मैंने उसमें यह भी पढ़ी थी कि लगभग 2 billion के आसपास Muslim है 1.6 या 1.8 पूरी दुनिया में इस हिसाब से लगभग हर 4 में से एक आदमी यानि 25% मुसल्मान है पैदा कहा हुआ था अरब आज अरब की population कितनी होगी साओधी अरब की population 78 करोन है पूरे गल्फ की मिला देंगे तो होगी 25-50 करोन के आसपास होगी जितना तो इतना तो यूपी के इंडिया में एक दो इस्टेट में हो जाता है 22 करोन तो यूपी की है 22-25 करोन अब यह expansion कैसे हुआ दो चीज़े होती है मैं कोई भी एक जो है कबीला या आदमी का ग्रूप expand कैसे करता है expand करने के लिए जो बेसिक और मूलभूच चीज़े चाहिए वह बहुत गजब की इसमें है मैं आपको बता रहा हूं आप इसको दीनी उस पर मत ले करके जाएगा यह मान लीजे कि भगवान या खुदा यह नहीं होते हैं इस धर्ती पे कोई एक ग conclusions आते हैं या निकाले हैं मैंने derive की हैं देखिए सबसे पहले जिनोंने दीन को फैलाया इसलाम को जिनोंने फैलाया अच्छे थे बुरे थे मेरा इसके कोई कमेंट नहीं है practical life के हिसाब से बहुत जबर्जस्त wisdom था future का future का wisdom कैसे था किसी भी धर्म के दो पार्ट करिए endemic या उनके लिए नियम और कानून क्या है और जो उनसे मुक्तलिफ हैं जुदा है उनके लिए क्या है आपके अपने घर में नियम कानून कुछ और होते हैं आप बाहर जाते हैं तो दूसरे तरीके से behave करना शुरू करते हैं तो जिनोंने इसलाम धर्म को फैलाया क्या था सही था आपको अपनी सुपरमेसी को सेव करके रखना, इसके लिए उसमें एक फलसफा ये आ गया, वो सही है, गलत है, वो आप लोग देखिएगा, कि भाई, मैं ही एक मैसेंगर हूँ, भगमान एक ही है, यानि खुदा, कोई और दूसरा नहीं है, यानि उन्होंने सारे रास्ते बं रहा हूँ, और उस दीन के लिए, ये चीजे, तो पहली सुपरमेसी उन्होंने रूल ही प्रिंसिपल बहुत सही तरीके से बनाए, ग्रो करने के लिए, दूसरी इंपर्टेंट चीज ग्रो करने के लिए होती है, इनके पास इल्म नहीं था, बहुत सारी चीजे नहीं थी, अब हुआ क्या, इनिशेली पहले कुछ लोगों ने जोईन किया, कुछ लोगों ने जोईन किया, तो उसके बाद वो बढ़ता गया, बढ़ता गया, ग्रुप बना, ग्रुप के बाद उसमें पॉलिटिक्स आ गई, यानि बाशाहत, राज्यों अगरा हुए, फिर लूट पाठ हुई पूरी दुनिया में, अब इसको बड़े ध्यान से सुनियेगा कैसे हुआ, शुरू में कुछ लोग थे, कमजोड थे, तब दूसरे लोगों को कैसे जोडा गया, एक सब्सक्राइब था, वहाँ पे औल लेडी एक्जिस्स करती थी, मैं एक चीज बोलता हूँ, इसलाम में एक चीज बड़ी खूब है, मैं बताओ, जो अधिकार, लाइफ के, प्रैक्टिकल लाइफ के, जन्नती की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, प्रैक्टिकल लाइफ में जो भूख प्यास, दौलत इनकी जो चाहा होती है, इसलाम में जो अधिकार, किसी बादशाह को ह वही अधिकार एक जोपड़ी में रहने वाले को भी है, अब इसका असर देखिए, मेरे कहने का मतलब है, इसलाम में मोटिवेशन या इंसेंटिव इतना अच्छा दिया गया है, अपने टास्क को पूरा करने के लिए, कि दुनिया की बड़े से बड़ी कंपनी आपको उतन बीबियां रखने का हग देगी, कौन सी कंपनी अपना टार्गेट पूरा कर लेने पर आपको चार बीबियों के साथ साथ लौंडिया रखने का भी हग देगी, कौन सी कंपनी आपको या अधिकार देगी या इंसेंटिव देगी कि अपने टार्गेट पूरे करो, तो आप का जो बिरोधी कंपनी वाला है उसको कैसे भी करके निस्तना बूठ कर दो सब जायज है और उसमें आपको जन्नत मिलेगी मतलब सिन फीलिंग ऑफ सिन आपकी फीलिंग बिना आने पाए लोगों के अच्छा अब इंसेंटिव देखिये क्या है बीबियां जो है चार बीबिया उनके पास पैसे होते थे स्टेटर सिंबल होता था वो रख सकते थे अच्छा और इंसेंटिव देखिये यहां पर क्या है जब आप देखिये प्यार और मुहपत से करिए ठीक है मैं मानता हूं इतने लोग कंवर्ट हुए कि यहां केंपरीजन यह है कि इन केंपरीजन आफ इन्होंने एक मुकमल करदी किताब की जो इसलाम है सुपरमेंसी को वो करने के लिए कि उसमें एक नुक्ता भी नहीं जोडा जा सकता है मैं दूसरे धर्मों की बात नहीं करता हूं सनातन की बात करूँ तो हर धर्मों की किताबें अपनी अपने किताबें मैं रहा है सनातन धर्म की जो इस्थापना हुई है किसी एक आत्मी नहीं की ए लोग आते रहे अपने अपने वैल्ग एडिशन देते रहे लाइफ के हर हिस्से में और आज भी यह जारी है यहां पर कोई लिम्टेशन नहीं है, हम गीता में कितने अमेंटमेंट हुए या बता दीजिए जरा एक चीज मुझे आप यह बताईए तो मैं वही नेरी भासा तो आप बोल रहे हैं, मैं बोलना हूँ पॉस्टिव हो या निगेटिव हो दूसरी चीज है, आप कुरान में कितने अमेंटमे वगरा लिखे गए हैं, continuous cleansing, ने ने यहां पर बहुत सारी प्रधाओं को जो चीजे हिंदू समाज को सनातन समाज को गलत लगी, उनको खतम कर दिया गया सर, जो रफी सहाब, रफी सहाब, रफी सहाब, एक एक गैस को बोल देने दिजिए, आप किसी सादे दिजिए, मैं अनातन का बेस यह है कि कोई भी आदमी आके, कॉन्ट्रिब्यूट कर सकता है, अच्छा, दूसरी इसलाम के, इसलाम या उसके मानने वाले, मैंने पहले ही बोला है, हो सकता है, कुरान, हदीश वगरा, बहुत अच्छी हो, मैंने पढ़ाने ही है, हो सकता है, मुहम्मद है, फियर का, हर चीज का, उसके पीछे रीजन है, यह हर पॉस्विल तरीके को इन्होंने इंसेंटिवाइस कर दिया है, कोई आदमी प्यार और मुहबत से मान जाए, तो सही बात है, नहीं माने, तो तलवार भी उसके लिए जायज है, और उसको कोई गलत नहीं बोलेगा, और करेंट में भी यह प्रैक्टिस है, हर्याना में निकिता करके एक लड़की का, उसको गोली मारी, उसके मा का स्टेटमेंट सुनके हरान कर देने वाला है, उसके माने बोला, अरे वो निकाह के लिए, इस इसलाम कबूल करने के लिए हा कर देती, निकाह कर लेती, क्या कमी है हमारे अंदर हम MP भी हैं, मिनिस्टर भी हैं, हमारे गर में दौलत है, यह सोच है इसलाम के आउरतों की आज 21 सदी में, मतलब उसमें कोई बदलाओं नहीं होगा, जहां पे इतने तगड़े इंसेंटिव दिये हैं, मरने के बाद भी इंसेंटिव हैं, में में हाँ पे, आप जाएंगे, जो चीजे आप प्रिछिवी पे नहीं भोगता है, आपको जन्नत में मिलेंगी, 72 हुरे, यह शराब, वो शराब, पूरे दुनिया के लोग तो मिलके वो शराब बना नहीं पाएं, अरे आप सुनिये, आप सुन लीजिये, आप पहले सुनिये, रफी सहाब, हम दिल्ली के मीडिया में नहीं बैठे हैं, प्लीज, मैं बता रहा हूँ, मैं इनको जवाब देते हैं, अरे इंद्र की अफसरा हैं, इसलिए नहीं मिलेंगी, ये ये बता रहा हूँ, करें नहीं पड़ा है जो आप किस करें यह जो सारे हो सकता है दो चार शाद दसफिल मुसलमान बहुत अच्छे हैं लेकिन उनकी पोशिट का कोई फर्क नहीं पड़ेगा उनकी जो मैंजी मम मुसलमान वही तो अरे टेक्स्टरी में लिखा हुआ है एह लोगो तो आप रेट् जब practical बोलने की बात आएगी, तब आए मुमीन हो जाएंगे, क्यव़िक्वल मुमीन के लिए दुनिया की सारी फैसल्टी है, तब नहीं मिलेगा, तब आए लोगों को बात नहीं होगा, तब आए मुमीनों की बात होगी, तब आए जिहादियों की बात होगी, मस्जिद में मैं प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन की बात कर रहा हूं, मुझे अपनी बैग्जानिक ब्याख्या को मुझे अपनी आप सुन लो, मैं सुनिये, सब बता क्या है, कौन इसलाम, इन्हों ने आदे घंटे बोला, सारे पैनलिस ने पैतालिस ने बोला, मैंने चुन तक नहीं किया, यह तनातल सब बता है, और यह भीच नहीं ही एग्रेसिव होगा है, यह कहिए यह इनको देख लीज कहीं तलवार लेके तो नहीं बैठे है, अभी गर्दन उला जागे लिए, इस जाह से अक्रिसी बोला है, तलवार में तलवार लोगे तैसी कर देते हैं, लो मिट में, लेट मी कॉंटीनू, लेट मी कॉंटीनू, मेरे ताने पाम सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हमारे अग्ले में आपको ज्यादा टाइम दिया जाएगा जी जाएर ग्रोथ के लिए, अच्छे प्रैक्टिकल सर्वाइबल ग्रोथ के लिए, जितने हुनर चाहिए, चाहे सही हुँँद दिजी उसको प्रिंसिपल इन्होंने बना दिया, दस साल तक पहुंसते पहुंसते हर बच्चा मौमीन बन जाता है, यानि उसको पता है, उसका दुश्मन कौन है, दुश्मन के साथ विहैब कैसे करना है, उसके पूरे लाइफ का जो टास्क होता है, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन एक चीज जो जरूर करेगा, इसलाम का ए दुसरे धर्म बने जे जो वसुदवा कुटिम्बुखम की बात करते हैं, और पहले दूसरों की मदद की जाए, अब अपने घर में खाना होए, इनके हां क्या होता है, मदद होती भी है, तो केवल इसलामिक सेक्ट को मदद होती है, मुझे बताईए ज़रा एक उदारण की कहीं पर भी आपदा कुछ आई हो, तो दूसरे लोगों को उसी खुले दिल से मदद किया गया हो, इसलामिक कॉमूनिटी या कंट्री ने बहुत बहुत रेर एक्जाम्पल मिलेंगे, जो जनसंख्या में आपकी हिस्सदारी है, 40% जनसंख्या में हिस्सदारी है, और कॉंट जनसंख्या में हिस्सदारी है, जो शंशान भूमी में हिंदूों का कोरोना बोडियों का जो उंतिम संस्कार कर रही है, जो कितने परसेंट, कितने परसेंट होगा, मुझे बताइए, 40% की मुझे बता रहा हूँ कुछ नहीं है चोदाए सो साल में एक टैंकर आया है इसका पहले तो नंगी तल्वारे लेकर आते रहें तरह आपने जितना दान दिया जितनी आपने मदद की कितना लूटा जारा पता दीजिये कितने लोगों को मारा है आपने एक की मदद की कितने लोगों के गर्दन आपने उड़ाए है जराइए बताइए जहां आप बैटे हैं दिन्ली के पहाण गंज में लाखों लोग एक दिन में कतल कर दिये गए हैं इसलाम के नाम पर कतल किये गए हैं अरे सरहाद हो गई लाखो तो लोग एक दिन में पहां अगली में एक दिन में सब्सक्राइब प्लीज रुकिए और क्यों दूने से कलगता मोबट चाहिए प्रपूलेशन में कितने परसंट कॉंप्पूशन है हुविनिटी का चौदा सो सालों से बताईए जरा मिष्रा जी मेरी बाल सुरिए मीश जी प्लीज हमारे पास साओं REM रही है मुख्लों की सलिट्व है तो आपका लेकिन आपका टारगेत है किए परसंट होने का में काश्मीर में देखिए कितने percent Hindu tara bought उस भून में आप वी शामिलते बंगला जैस और पा किस्तान में हिंदूं की जो जन्संचाई घटी जैसे आइडियो लोट शामिल है और अपने आपको बचाईये मत के अब आप जहादी बन रहे थे, आप मुमीन बन रहे हैं, यही फर्क है, क्यों इसलाम आप वर्बल जहाद, शबनम आप बोलियें, मनुदी, यही इतनी बहुतां के मुसल्मानों का सबसे बड़ा दुश्मन बांता हूँ, मैंने तो बंद कर दिया था, रफी साहब, आपका माईक मैंने बंद कर दिया था, शबनम आप बताईए, फ्लीज, आपने थर्ड वर्ड वर्ड यही पर शुरू कर दी, मुहबत का पे अभीर बात उठाईए, इसे हम सबको पूरे समेधन शील होकर बात करनी चाहिए, ना ये कोई मजाख का विशह है, ना ये कोई हास्यास्पत, कोई कॉमेडी का शो हो रहा है, कि यहाँ पर है है करके, ना ये एक चैनल उस तरीके का है, कि जहां चिलाएं और बोकें और अप हमारी कमिया हैं और ऐसे नहीं रफी भाई को पता नहीं है, अबी मिश्रा जी ने काफी खूल के काफी सारी चीजे कहीं, और हम भी ये सब चीजे कहते हैं, लेकिन इसमें लड़ने की कोई बात नहीं है, इसे सुधारा कैसे जाएगा रफी भाई और हम सब को मिलके इसके, पास सिर्फ 20 मिनेट बचे हैं हमारे पास सिर्फ 20 मिनेट विश्राजी आपको आपको जहादी है ना मुझे ने किसी ने गलत नहीं बढ़ा गीता भी पढ़ता हूं सब्सक्राइब करने वाले हैं जूट बोल रहे हैं सर्थ 1400 सालों में 1.2 बिलियन की बहुत नहीं कितना परसंट जूट आप फैलाते हां रहे हो इसलिए मुसल्मान गलत दिशा में दोड रहा है आज मिश्राजी की हिम्मत नहीं होती ऐसी बाते करने की अगर आपने पहले से सही रहा दिखाई होती अगर आपके जैसे कट्टरवादी लोगों ने गलत इसलाम ना फैलाया होता तो आज मि किताब में कुछ और बोलना कुछ और मस्जिद में कुछ और मिश्रा जी का क्योंकि वह एक बात तत्खे के अदार पर सच बोल रहे हैं क्या आप लोगों ने यह सब नहीं किये और क्या हुआ अगर साओधी अरब के टैंकर पे अरे भारत का मैं तो बड़ा-बड़ा नाम तारा कुछ अरे चोदासो साल में एक टैंकर पहली बार आया है तलवारे आती दिननंगे हाथ में तलवारे घुर्टों मार आते थे तारा माल हमारा तो चोड़ा साल में एक बार टैंकर आया है तो कोई इस नहीं है प्रादे वह भारत को पर आश्कर के गए जिन मुगर्ज का नाम लेते हो ना वो हमारे भारत की रोटी सोब्सक्राइब आए एक टैंकर भेज़के आप हमें कलमा पढ़ाना चाहते हैं एक टैंकर भेज़के आप यह सोच रहा है कि पैस कलमा पढ़ लूब आप इनकी सोच देखते ही देखें कैसे उचलने लगें काली पीली हमारे को भी चिलवा रहे हैं यहां पर मनुदी और मैं आराम से बात करते हैं एक दम धासू इंटरव्यू करते हैं प्यार से करते हैं छे गंटे भी बोल सकते हैं बेकार में आप लिए आप शांती प्रिये अता भाई को देखती ही देखें क्या उचला आई है इनके अंदर उचले जा रहे हैं कि हमारे टेंकर पर आपने रिलाइंस क्यों लिख दिया मेरा बस चले तो मैं हर कंट्री पर भारत का जंडा लगा कर आजाओं रफी सहाब कभी कभी इस चीज़ को भी कर्दब कर दीजिए लुगल्स आए मुगल्स आइं सारे उम्र हिदे साहब कर ले तो वर तो तका तो मसल्माना ने भेजा है और मुसल्मानों ने थूका डॉक्टरों पे तब भी उन्हें घिफेंड करने आ गगे तक लोग जब डॉक्टरों पे आप लोग कर द थूक रहे थे जब डॉकर आप घूकर थे प्रोग्राम करने प्रोग्राम करने हैं प्लीज शांति से जी आरिफ साहब रफी साहब प्लीज बीच में इंटर फेर मत किजीएगा मिश्राझ आप नी शाब प्लीज भी रिक्वेस्ट जी आरिफ साहब मेरी बड़ी मौदिबाना घुजारेश है रफी भाई के साथ के आभी रमदान चल रहा है रमदान में सबसे पहला मेसेज भूका प्यासा रहे ना नहीं है अपने नफस पे कंट्रॉल करने का जबत का गुसा ना करने का मतलब जो वायोलेंट बिहेवियर आप दिखा रहे हैं रफी भाई जरा आप किस तरह का इसलाम पहला रहे हैं खुद अपने रवाईये पे गोर करें क्यूंकर अगर आप कहते हैं महबबत से इसलाम पहला है तो आप कोई भी मुसल्मान नहीं होगा जितना आप वायोलेंटली जवाब दे रहे हैं हर बात का पहली बात दूसरी बात यह कि शबनम जी ने कहा कोई भी इलहामी किताब में तबदीली मुम्किन नहीं मैं इस पे अगरिए करता हूँ लेकिन इसलाम की जो किताब कुरान है वो नभी पाक के इन्तकाल के बाद हजरत खलीफा तीसरे खलीफा के दोर में कंपाईल हुई है पहली आयत जो आई है नभी पाक पे इक्राब है इसमे रब कल लजी खलक लेकिन कुरान में तो पहली आयत अलहम्दलिल्ला से शुरू होती है तो कुरान कमपाइल बहुत बाद में हुआ है दूसरा अरबिक मुझे आती है में बच्पन मेरा साओधी अरब में गुजराए जिस तरह हिंदी में भोवल होते हैं इसी तरह अरबिक में जेर जबर पेश होते हैं उनके उपर नीचे होने से मानी बदल जाते हैं उम्मी कहा गिया है नभी पाक को कुरान में उम्मी के चार मतलब है अरबिक में जाहिल का भी मतलब है बाप का भी मतलब है और कई मतलब और निकलते हैं तो मेरा कहने का मतलब यह जो तरजुमे हम चोदा सो साल पहले करके आ गए आज हम कमसकम उन तर्जमों को रिवाइव करें आज के दोर के इसाब से इसी हिंदुस्तान में फोटो खीचना मना थी हराम थी आज पासपोर्ट बगएर फोटो पर्दे वाली औरत है उसके बगएर फोटो के पासपोर्ट नहीं बनता यहीं प्रिंटिंग प्रेस आये ते तो हराम करार दिये गए थे आज हलाल हैं घुलामी इसलाम में आज भी हराम नहीं है लेकिन आज के दोर के इसाब से कोई मुसल्मान मुल्क की हिम्मत नहीं को इसको हलाल करार दिये तो हालात के इसाब से चीज़ें तब्दील होती है तो म बेरा कहने का मतलब ये का आप कुरान को ना बदलो लेकिन आज के इसाब से कई चीजों में तर्जुमे करने पड़ते हैं इमाम एक आप सुने ले सर इमाम एहमद रजा बरेलवी साहब ने तीन किताबें लिखी हैं ये साबित करने के लिए के जमीन चपती है जमीन घुमती हैं और आल्ला ताला ने पहाड़ों की मीखें ठोकी थी जमीन को साबित करने के लिए साकित करने के लिए वो तर्जुमें फेल हो चुके हैं आज भी कई आपको बरेलवी फिक्चे के लोक कहेंगे कि ने हम तो इमाम एहमद रजा को मानते साइंस को नहीं मानते लेकिन जो 이게 کہتا ہے وہ بیوقوف ہے کیونکہ سائنس کی تھیوری ثابت ہو چکی ہے کہ زمین روٹیٹ کرتی ہے قرآن کہتا ہے سورج زمین کے گرد روٹیٹ کرتا ہے یہ قرآن نہیں کہتا یہ ترجمہ کہتا ہے مسئلہ یہ ہے کہ ہم آج بھی چودہ سو سال پرانے عساب کتاب میں جینے کو اپنا حق سمجھتے ہیں مختصر ایک آخری بات اس کے بعد آپ کے حوالے پلور مختصر یہ کہ یہ جو قوم ہے نہ عرب یہ آج تبدیل ہونے کے لیے तैयार है साओधिय अरब रामाइन पढ़ा रहे हैं वो वो आपको टेंक कर भेज रहे हैं तो वो दोस्तियां कर रहे हैं ठीक है ना उनकी मजबूरी है सर अहसान नहीं कर रहे हैं मजबूरी है उनको समझ में आ गया है वो दोस्तियां कर रहे हैं और उनको भारत के साथ दोस् कर रहा है पाकिस्तान के साथ तो पाकिस्तान तो विकारी है वहां पे फित्रे के कैम्प लगा के आया है इमरान खान अभी परसों फित्रा मांग रहा है जकात मांग रहा है भारत ऐसा का बड़ा क्लोज रिलेशन्शिप है करंट अरब कंट्रे से यह वो अरब हैं यह वो कि यह क्यों नहीं सुधरते हैं एक लाग 24 सुधार पैगंबर से नहीं सुधरे हैं अफर हम कैसे सुधार देखी ते जी जी आरिम साहब कंटिन्यू कीजिए जी मेरे पास दो मिनट मिलें के रफी साहब क्योंकि प्रोग्राम समग होने वाले मुझे प्लोजिंग ने मांग कहता हूं पहली बाद तो यह कहा के पैगंबर सारे अरब में उत्रे कुरान बिल्कुल कहता है कि दुनिया के हर हिस्से में और हर मुल्क में पैगंबर आये हैं कबल इसलाम के तो खाली 24 पैगंबरों का जिक्र है कुरान में वह अरब से लेके यरुशलम तक वह सारा उदर ने कौन से उतरे थे रफिय सहाब भारत में कुन से उतरे थे तुन अलब्व में दूनिया इस्से पहले तो पहले उतरना चाहिए था आरे सहाब पेगंबर मुहमत को भारत से ही आती थी शायद तो फिर यहां क्यों नहीं पता वो बोलते थे मैं हिंद में नहीं हिंद मुझ में है इसको मुलावनाओं में घजवाए हिंद में तर्जुवा कर दिया अल्प ज्यार होता है मनुदी रफी साहब आख्री का एक मिनट जी जी पिल्कुल मैं क्लोजिक्री बात ले रही हूं मेरा एक टाक पुरा हो रहे है के अब आपने का पहां कि यह कहते हैं यह दो किसी अव्तार को बुर्या न के जो अदर्शों को बुरान मत बता है पाकिस्तान का इश्नंदा भारत में मत बॉल ये रफी सहाब यहां कोई कर रहे हैं आपने का बारत में पूछा है आपने तो पूछा है अपने ज्ञान को भड़ाना चाहना आपने बात पलड़ती अगरी का बताइए अगरी का क्लोजिंग रिमार्क चाहिए आपसे मैंनुदी अल्प ग्यान अगरा आज का सब्जेक्ट चुन लीजिए एक बार इस्लाम की विस्तारवादी भूख यही टाइटल था इसी पे लिए प्लोजिंग रिमार्क शवनम एक मिनट पे चाहिए मुझ अगर आप किसी चीज का विस्तार करना चाहते न और आप उसको जगडे से लफडे से तलवार से दंगे से इससे करना चाहेंगे तो आपकी भूख कभी शांत नहीं होगी आपको प्रेम से प्यार से और प्रेम प्यार तो आप देखी रही है कि किस तरीके का है इनके अंदर और यह एक रफी भाई की प्रॉब्लम नहीं है यह 99.9% मुस्लिम की प्रॉब्लम है जो यह करने से कुछ काम नहीं चलता शरम करिए थोड़ी कि आपको सब लोग क्या कह रहे हैं यही करके नहीं चलता है कितनी गंभीर बात कर रहे हैं तो इसे जिद अखड़ता और बत्तमीजी के माधम मत अपनाईए इसके लिए आप कुछ ऐसा अच्छा करके दिखाईए मैं मुसल्मानों को कह रही हूँ अगर आप बहुत अपने धर्म का परचार करना चाहते और बताना चाहते हैं यह हमारा इसलाम बहुत स्ट्रॉंग है और अच्छा है और हमने हर एक बात अच्छी सीखी है तो आपको वैसा बनकर भी दिखाना पड़ेगा जमीन पर बनकर दिखाना पड़ेगा यह कोरी बाते और रामे बाजी यह करने से काम नहीं चलेगा इससे तो मुसल्मान को आप और ढ़ी एक मिनट क्लोजिंग रिमार्क आज के सब्जेक्ट पे प्लीज देखिये मैं चौदा सो साल का इतिहास है आज के डेट में वन टू बिलियन की पॉपुलेशन का कॉंट्रीबूशन मैं पूछ लेता हूं चालीस परसंट अर्टालीस परसंट मुसलिम पॉपुलेशन है यूमिनिटी को क्या कॉंट्रीबूशन है कि अबल मार काट कबजा करना लूटना घसोटना जिस कौम में कुछ लोग अच्छे होंगे पुरे कौम के बच्चे बुढ़ों का एक अल्टीमेट टारगेट आइडियो लॉजिकल टारगेट ये बना दिया गया हो कि तुम दीन के लिए लॉंडियों को रखने का कॉंसा मुसल्मान चोड़ना चाहेगा लूट के बीच में बट जाएगा और उसमें केवल जोली रूपए पैसे नहीं है औरते भी जो है माले गनीमत है वो भी बटेंगी हिस्सेदारी होंगी गुलाम भी होंगे हिस्सेदारी जिसका कॉं 2.2 billion मौमीन जब केवल इसी काम में लगे रहेंगे तो कौन बढ़ेगा यह डाइनासौर वाला एक्जामपल देख लीजे डाइनासौर कैसे बढ़ा था और कैसे खतम हुआ था scientific explanation एक सब्द में यह है कि कैसे डाइनासौर बढ़ गया वो हर तरीके से दूसरों को खतम कर देते थे दूसरों का खाना वो खा डालते थे चाहे जो बड़े डाइनासौर होते थे मांस खाते थे वो दूसरे जानवरों को खा जाते थे जो हर भी बोर्स होते थे वो पेड़ मिले जो मैं सुनता हूँ मैंने पढ़ा नहीं है क्या है क्या है क्या नहीं जिस रिलीजन में इसलाम को अपने रिलीजन को बढ़ाने के लिए बम लगा करके आप उडा लीजिए बिना किसी परफस के मॉल में जाके सिनेमा हॉल में जाके फोर दीजिए तो वो रिलीजन नह तो चौदा सो साल से एक टैंकर आ जया तो यह हमें अब सोच रहे हैं कि मैं कलमा पढ़ लूँ एहसान के नीचे तब चाहूं चौदा सा साल में कितनी दौलप लूट के गए हैं इंडिया से अगर उसका हिसाम मांगने लगू इंटरेस्ट के साथ ना तो उनके मानों की जो है न्यू की इड बिग जाएगी और चुका नहीं पाहेंगे अगले चौदा हजार सालों में इतनी दौलप लूट के लूट के सब्जेक्ट रफी सहाब सब्जेक्ट ए इसलाम के विस्णारवादी भूट सिर्फ सब्जेक्ट पे बॉलिए तरिफ सब्जेक्ट पर चुनिए मैंने शुरूर में बाला कि वाध्शाहों को छोड़ दीजिए औरे जोपड़ी में रहने वाले कौन से हिंदू के पास चार भी बी बीए जोपनी में रहने वाले कौन से रीब बिंदू के पास चार भी बीए मैं तो गिना对 हमानों में अन्मस्था मैं पहले ही बोल दिया जोल पर जोड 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 पर él outsiders uh tous आप जोल रहे inc जान रहे के आप जोड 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 रहे का कि सहaber ना स्वेश्क जीच अ कर देखा से वही सूफी जिसने सहीयो गिता को छोड़ दिया था भेडियों के दीच में जिस राइब बच पत नहीं है यह गलत बोल रहा है ऐसी बत्तमी जी आप इसे बिल्कुल नहीं तो अब तो देगे आप तो दंगी दे रहा हूं कि दे रहे हैं बत्तमी जी कौन सा लोजिक नहीं दे रहा है आप मैं जहास की बात बता रहा हूं अरे में कितनी करदरने कटी ए मुझे बताएं लोनी में कि आरे साथ आज के सब्जेक्टे में मिश्रा जी से दरख्वास करूंगा कि यह जो चार बीवियां है यह सजा है मैं तो एक बीवी है उसको मैं सोचता हूँ चार करसे संभालते होंगे तो बाइस सब आरा आदमी के लिए वो इंसेंटिव नहीं है कुछ लोगों के लिए यह सजा भी यह आप लड़ने लग जाते हैं मैंने आपको एक मिनट दिया वो नेमत है बाकी यह है कि देखें धीरच से बात की जा सकती है अचा मुहम्मद साहब ने कितनी वीवियां थी मुझे बताईए जरा और उनकी उम्ड क्या थी पताईए एक लिए वर्ज है कि वो धीरच से जवाब दे अगर वो सच्चा है तो उसको बढ़कने की जरूरत नहीं है ठीक है ना भाई खुद मुहम्मद साहब ने टोपिक प आज के दोर के हिसाब से चलाया जाए आज चोदा सो साल पुराने वाला दोर नहीं है कि आप तलवार लेके घोड़े पे बैटके निकल गए दुनिया फता करने के लिए अगर आपको ये करना भी है तो अमरीका की तरह करें जिसने पूरी दुनिया फता करने से पहले इल्म साइंटिफिक रिसर्च के खजाने अपने आप आ लें पहले अपने आपको इस काबिल करें दुनिया के तकरीबन मसल्मान मुल्क मौताज हैं आज वेक्सिनेशन कोई मुसल्मान मुल्क नहीं बना रहा तो आज हर चीज़ के लिए हत्यार के लिए पेट्रॉल के लिए लिए प्लीजानी क्या हो जाएगा एक टैंकर दे के तो यहां तर्वार लेके सारी वैक्सिन ले जाएंगे आप मुल्ला की हाथ में आपने इसलाम दे दिया है जिसकी वज़ा से मामला खरश पढ़िये रफी भाई अला का इसलाम रुको शब्रम रुको शब्रम कोई मजब हम वालों को उपर है कि हम उसमें से कौन सी चीज को अडॉप्ट करते हैं यह आरी भाई मैं यहीं से एक एक ग्जामपल देती हूं हम सब लेके चिला कॉन रहा है यह मस्जिद अक्सा में गोलिया चलाई यह यह देख लीजिए चारो रफी सहाब मेरे मेरे प्रोग्राम का सब्सक्राइब करते हैं मुसल्मान सीधे होलिया चलाते हैं चोटी-बोटी चीजे वह सीधे फाटर प्लें लडा देते हैं बिल्डिंग से वह Know एब लड़र प्रोग्राम के पूरी बील्डिंग उड़ा देते हैं ड्रख में भन भर के चोटी-बोटी गोलियां चलाएंगे मुसल्मान सीधे वह सीधे प्लेंग टक्र मार देते हैं वह सीधे बहुद कर देते हैं अन सुद्सक्राइब किbell कि मुसल्मान चोटी मोटी गोलिया नहीं चलाते हैं ते प्लेंट अखरा देते हैं में बारूद भर के पुरा शहर उड़ा देंगे मुसल्मानों ने मार दिया जियादियों ने अल्ला वक्पर का नौरा लगा के कतल कर दिया मुसल्मानों को बचाने के लिए जड़ा पूछे मेरी तरस से अभी है इसलाम वो दीन है इसलाम दर्फोग निया इसलाम नहीं जोड़ेगा सब्सक्राइब करता है मेरा एक सवाल है कि जिस जरुसिलम के लिए आज तड़प रहें मुझे ये बताए कि महां बेतल हम सब्सक्राइब करें मुसल्मानों पर लानत बेचता हूं मैं आप लोगों को मुसल्मानी नहीं समझता हूं समझे ना आप मुसल्मानों के लिए बात कर रहे हो आप सुनने को तयार नहीं हो आपके अंदर इसलाम कम है पहले पहले आप सुनने के अदर डालिए पहरा सवाल सुनिए पहले जवाब दे सकते हैं तो दीजिएगा यहूदियों के नभी हद्रत सुलिमान उलिहस्ळाम की दीवारे गरिया जरुसलम में इसाइयों के नभी हद्रति इसलाम बेतल हम में पैदा हुए迪 dolhab के नभी मेरे नभी कि यरुशलम पर आपका क्या हक है आपका आपका वहां पर क्या हक है मुझे यह बता दें वहां तो उनका हक छोड़िए अपना हक बताइए बाई मुसल्मान होने का मतलब यह पूरी दुनिया पर हक है करने का आपके वह बाकसा हो गया और पूरी दुनिया गई अरे आप तिरंगा पींचे लगाते हम सीने रखते हैं तरंगा अपने सर तिरंगा दिखा तो नहीं जब से प्रोग्राम शुरू है मैं सोत्रियों रफीस आप प्यार महबत की बात कर ले इसलाहम की बात कर ले आपने सारा सियासी बाती तो जरूर कर ली रफीस आप आगरी के रिमाग दे दीजिए भारत का सभीदान छोड़िये सभीदान की फोट सब्सक्राइब करते हो आप सुन लीजिए प्लीज प्लीज मैं अपने गैस से रिक्वेस्ट करूंगी सुन लीजेगा रफी सहाब आपने सब्सक्राइब करते हैं और अमेंडमेंट की जाता है कि जो चीज गलत होती है उसको बदला जाता है मेरे प्रोग्राम का समय खतम हो गया आपने मिनट को इस्तेमाल नहीं किया रफीस आप इसलिए मैं आप को और वक्त नहीं दे सकती मैंने कितने बारा को रिक्वेस्ट किय सब्सक्राइब करते हैं मेरे प्रोग्राम का बक्त खतम हो गया है रफीस सहाब आपको तो आपने तो मैं तो समझी थी कि बहुत मदब समझदार आपको समझी थी और आपको इसलिए इन्वाइट किया था मैंने लेकिन आपने शुरू से लेके अभी तक सिर्फ जंग की लड़ाई की भाचा के अला दिया था इससे ज्यादा का मैं वक्त नहीं ले सकती है मुझे क्लोजिंग रिमार्थ मुझे सब्के मिल गए थे रफीस साब अभी भी अपना क्लोजिंग रिमार्थ देना चाहते है एक मिनिट में खतम कर दीजे प्लीज बैत यहीं को गए विस्तारवाद की भूब जो बतारे है कहीं नहीं है इसलाम मैंने कहा कि उजाले आप जो रोशनी है जो प्रॉशनी है और वदूर एकरण स्वादा रह्मत अलामीन है उनके रह्मत अलामीन का मतलब होता है दुनिया पे जिसकी रह्मत हो और कुरान मुकम सफरको की पुछा परॉब बतार की रहरी पाराकिक छीए तौर महीं पे ज there यह जा तो आपने है तो हम प्रॉशनी की जब तो अपने ही और फैलता है तो मैं भी घृतारे से इसलाम पहले है और जो जो सही हरा थाता है कि सारी दुनिया में अभी भी अंधेरा है इसलिए इसलिये इसलाम है रोषनी कर रहे हैं आप våra लिंगा Κाल पूर दो मेरे प्रोग्राम को प्रिख भर आरो साल मैं जी रो एक या घून पर में रंगत करते हैं से मेरे प्रोग्राम का ब्कतली कि मेरे प्रोग्राम का बत्र शचक्टLीसा के लिए सब का खंदे से लेकिन अप लड़ने का श् demás कि अगर पढ़ने के लिए बहुत सारे वेद पुरार है जो बेटर है मैं पढ़ूगा यह प्यार मुपत की बात है मेरे उपर लच्छे वाजी मत करिये सर नहीं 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 कि अगर को देख कर के दुनिया प्रभावित होगी हम प्रभावित होगे सर पाहने से प्रभावित नहीं होगे मिश्ञाजी प्लीज आप स्टिस करें डूसरे लोगों से बनिया से मिलकरके रहिए तो अपने आप इसलाम कीवा हमावई होगी आप तो बोलने भी नहीं जाते हैं जरासा बोलो एक टेंकर क्या भेज दिया हमें कलमा पढ़ा हुआ इस टीकर लगाने कि अपना टेंकर हम तुम्हें टीकर भेज रहा है एक टीजा नहीं बना पाया है तू बिलियों की पॉपुलेशन लाना नहीं जानता है बहुत किताब पर्वक्तर लिए को पढ़ने के लिए चीकर मिस्पाइए को मिसलमान बनाना है मिस्पा जी को मुसलमान देखिए रान और अद्र पर भेए प्र पर मुसलमान बन जाईए पर दो आप हिंदुस्तान में है आपको घीता और वेड परना चाहिए क्योंकि आप हिंदुस्तान में है आपको पहने के लिए आता कर्टम पर है पहले जिरना और वे फुरां पुदिये लिए और हम प्रोगरां सब्सक्राइब करे घंद होगे कहा मैं रिक्वेस्ट कर रहाँ हो जार आप ने कभी धंदी ने दि हम एक नहीं बोर रहा हूं आप उतसो को समझे मिश्राजी प्लीज प्लीज रफी सहाब प्लीज मुझे प्रोग्रम खतम कर लेने तीजे मेरा बनावर पूरा हो गया है अगर हमारी डिबेट से कोई अच्छा मैसिज नहीं जाता तो बेकार है यह लड़ाई करना बेकार है यह डिबेट का मैसिज जनता को समझ आ गया है प्यार को समझा पर के काम जब आगे हैं विश्राजी और रफी वाइप को दोनों को मिठाए यह अपनी बात बता देंगे त से किना कि इन किया तो आज के प्रोग्राम में इतना ही मैं अपने सभी महमानों का बहुत बहुत शुक्रिया आदा करते हूं शुक्रिया आप सब जाहिं अरिफ साहब आपकी वीडियो रुग गई रफी साहब बहुत बहुत शुक्रिया मैं भी यही देख रहा हूँ कप जी अरिफ साहब कुछ नहीं हो मेरे बेटरी अचानक वो दिखा रही है कि चार्ज नहीं हो रही मैं कब से देख रहा हूँ अरिफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया आज बन आवर मैंने पहले ही कमिटमेंट किया था लेकिन एक घंड़ा पंदर मिनिट हो गए बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुडने के लिए आज बहुत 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 शुक्रिया आपका बातचीत रखने के लिए बहुत ज तो World 360 with Manu में आज का हमारा सब्जेक्ट था इसलाम की विस्तारवादी भूख और इस पर हमारे महमान हमारे साथ जुड़े थे आप सब उन सब को जानते हैं आरिप साहब जुड़े थे मिश्राजी जुड़े थे रफी साहब जुड़े और शबनम कान जुड़े थे और उनक इसलाम के विस्तारवादी भूख का यह पहला एपिसोड था हम कुछ और एपिसोड करेंगे अलगले पैनलिस्ट लेकर आएंगे और इस पर वहत लगातार जारी रखेंगे और किसी ना किसी कभी ना कभी किसी constructive way पर उतर कर जरूर आएंगे प्रोग्रम को sum up करने से पहले जैसे मैं हर बार बोलती हूँ कि कोरोना की लहर हमारे देश में बूरी तरह से खैली हुई है हमेश्या मैं अपने लोगों को अपील करती हूँ कि प्लीज मास्क पहनिये, sanitizer का इस्तिमाल कीजिये और दोवेज हमारा परिवार और हमारा समाज खुद बखुद सुरक्षित रहेगा तो वर्ट 360 विद मनु में आज इतना ही और यूट्यूब पर हम जब लाइब जा रहे थे तो आप जिन्होंने हमें सब्स्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया और जिन्होंने कर लीजे और कल फिर हम आठ बजे शाम को लाइब होंगे एक नए सब्जेक्ट के साथ तो तब तक के लिए अपने दोस्त मनु को आप इसाज़त दीजिए और देखते रहे हैं वर्ट 360 विद मनु